नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel viral Hindi news में स्वागत है। दोस्तों, दिल्ली के उपमुख्यमंत्री ने कहा Transfer और पोस्टिंग सीएम करेंगे। सर्विस डिपार्टमेंट का फैसला मानने से इनकार। केंद्र और दिल्ली सरकार के बीच अधिकारों के विवाद पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भी पिछले चार साल से जारी लड़ाई थम नहीं रही। सुप्रीम कोर्ट की पांच जजों की संविधान पीठ ने बुधवार को कहा कि उपराज्यपाल एलजी स्वतंत्र रूप से फैसले नहीं ले सकते, वह निर्वाचित सरकार की सलाह के प्रति बाध्य हैं। इसके कुछ घंटे बाद ही उप मुख्यमंत्री मनीष sisodia ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि अफसरों की पोस्टिंग और Transfer का अधिकार अब मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के पास है। लेकिन केंद्र के अफसरों का कहना है कि इस मुद्दे पर अभी रेगुलर बेंच में सुनवाई होनी है, इसलिए पोस्टिंग Transfer की बात नहीं मानी जा सकती। कानूनी विशेषज्ञों ने डिप्टी सीएम के कदम को गलत बताया। सीनियर एडवोकेट के सी कौशिक ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ एलजी और दिल्ली सरकार के अधिकार और कर्तव्य स्पष्ट किए हैं। नियुक्ति Transfer जैसे मुद्दों पर कोई फैसला नहीं दिया है। इन मुद्दों पर रेगुलर बेंच सुनवाई के बाद फैसला देगी। सीनियर एडवोकेट विराग गुप्ता ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में स्पष्ट लिखा है कि इसमें सिर्फ संवैधानिक मुद्दों पर निर्णय दिया है, बाकी मुद्दों पर डिवीजन बेंच सुनवाई करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती देती केजरीवाल सरकार की अर्जी पर फैसला सुनाया था। हाई कोर्ट ने कहा था कि दिल्ली के प्रशासनिक मुखिया उपराज्यपाल ही हैं, कोई भी फैसला उनकी मंजूरी के बिना नहीं लिया जाए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से आम आदमी पार्टी की सरकार को तीन फायदे, तीन नुकसान। दोस्तों, मैं आप तक नई नई वीडियो पहुंचाता रहूं, इसके लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.